हलो दोस्तों स्वागत है आपका प्रोटोगेटिव चैनल में मैं प्रकास जुड़ चुका हूँ आपके साथ e-commerce related एक और नए वीडियो के साथ दोस्तों अभी मेरे हातों में आप देख रहे हैं और ओनलाइन मार्केट प्लेश जैसे Amazon Flipkart पर सेल करना चाहते हो तो आपसे उस ब्रैंड का ब्रैंड और ट्राइजेशन लेटर मागा जाता है आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ब्रैंड और ट्राइजेशन लेटर आप कैसे ले सकते हो साथी ब्रैंड और ट्राइजेशन लेटर लेने के लिए आपको कैसे कांटेक्ट करना होता है डिस्टिबूटर्स को या कंपनीज को यह सब कुछ इस वीडियो में डेटर में बात करेंगे तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों ऑनलाइन अमजान और फ्लिपकार्ड जैसे e-commerce साइट में तीन तरह के प्रोड़क्स मेलनी सेल होते हैं दोस्तों फर्स्ट टाइप के जो प्रोड़क्ट होते हैं वह होते हैं प्राइवेट लेवल प्रोड़क्ट अब इसमें होता यह है कि सेलर्स जो होते हैं वह अपना ट्रेडमार्क लेकर आते हैं किसी भी प्रोड़क्ट का और उसे फिर सेल करते हैं अपने ब्रैंड नेम के अंदर क्योंकि यहां पर जो brand name होता है वह आपका खुद का हो जाता है तो यहां पर आपको brand utilization later की जरूत नहीं होती है क्योंकि आप वहां पर trademark तो कर रहे होते हो तो आपका competition भी कम हो जाता है और ट्रेड मार्क से आपका काम चल जाता है फिर दोस्तों ब्रेंड के नेम के जगा पर हम जैनरिक यूज कर रहे होते हैं इसमें आपको नहीं ट्रेडमाग देना होता है और नहीं आपको brand utilization लेना पड़ता है इस तरह के प्रोड़क्स के लिए दोस्तों ठाट टाइप के जो प्रोड़क्स होते हैं वह होते हैं किसी दूसरे brand यहां पर मेरे पास एक जोती company का knife set है तो यह जो जोती यहां पर आप ब्रेंड देख रहे हो यह नहीं मेरा है और नहीं इस प्रोड़क्स तो मैंने manufacturing की है अब मुझे इस प्रोड़क्स की reselling करनी है e-commerce website पर मुझे इसे list करना है और इसकी selling start करनी है दोस्तों क्योंकि ये third party brand है और मुझे इसको list अगर करना है तो मैं इस brand का honor भी नहीं हूँ तो जब मैं इसे Amazon या Flipkart पर list करने जाओंगा और वहाँ पर जब मैं brand name डालूँगा जोती तो होगा ये कि companies जो है brand और ट्राइशन लेटर दीजिए क्योंकि दोस्तों Amazon और फ्लिपकार्ट एक बैल रिटरेट कंपनी हैं और ये नहीं चाहते कि उनके customer तक duplicate products बहुत जाए जोती जैसे मैंने बहुत मतलब कम branded product बड़ा आप जैसे हैवल ले लिजिए बजाज ले लिजा इन तरह कि आप प्रोड़क्ट का सेल करना चाहते तो भी आपसे ब्रेंड लेटर मांगा जाता है फ्रेंट्स यहां पर अब brand authorization letter को समझते हैं तो brand authorization letter दोस्तों जो भी company इस brand का ओनर होगी इस product के ब्रेंड का जो ओनर है जो भी company उससे हमें एक लेटर लेना पड़ेगा कि हाँ मैं जो भी आपके farm का नाम हो प्रेकास sales को authorize करता हूं कि वह हमारे product को sale कर सकती है अब फ्रेंट्स यहां पर जब भी आप apply करोगे तीन तरह के document आपते मांगे जाएंगे तीनों में कोई आपको एक देना होता है या तो आप brand authorization letter लाकर दीजिए या फिर आप trademark दीजिए या फिर आप invoice दीजिए dealer का purchase invoice और फ्रेंड्स तीनों को एक एकर समझते हैं अगर मैं आप से बात करूँ trademark की तो जाहिर है आप trademark नहीं दे सकते हो क्योंकि यह जो brand है जो भी brand का product आप sale करना चाहते हो वो brand के honor आप नहीं हो तो trademark का तो या बात ही कतम हो जाता है उसके बाद जो friend बारी आती है वो है brand authorization letter की तो friend brand और ट्राइशन letter के लिए आप company को approach करते हो जिस भ हम उन्हें अगर अप्रोच करते हैं तो वह हम हमें जाहिर है brand नहीं देंगे उन्हीं को मिलता है जो dealer होते है किसी भी एरिया के उन्हें brand लेटर बाइकाइदा आता है कि अबर authorized dealer of this area या particular city और बाइदावे company हमें देती है brand लेटर तो हमें उस एरिया कर फिर डिलर्सिप ले नहीं होंगे तो हमारा ज्यादा investment उसमें ही चला जाएगा या फिर हम अगर छोटे sellers हैं हमारे पास ज्यादा यह investment नहीं है उस company में लगाने के लिए product लेने के लिए क्या कि हम एक ही तरह के product ले ले तो हमें different range के product रखने पढ़ते online selling में तो भी यह दिक्कत वाली बात है तो क्लिप कार्ट आपको यह facility देती है कि आप invoice भी देखे brand ले सकते हो अब दोस्तों यह जो company है इसका हमारे नियर में कोई ना कोई distributor है मैं उसके पास गया और उससे इस माल को मैंने पर्चेज किया इस goods को मैंने पर्चेज कर लिए स्नाइप सेट को और अब आपको ध्यान यह लग हो जाते हैं मतलब बहुत से बड़े-बड़े distributor होते हैं जो इस तरह का प्रड़क्त मिल जाएगा बजाज या फिर आप है बस इनके प्रड़क्त लिना चाहते हैं तो मिल जाएगा और रेट भी लगा देंगे बट आप से आप वह आपको invoice भी दे देंगे लेकिन होग यह दोस्तों कि वह आपको काम नहीं आएगा क्योंकि Amazon Flipkart के पास लिष्ट होती है कि कौन से एरिया में कौन उनका authorized dealer है किसी भी company का तो आपको ध्यान यह रखना है कि आप जब भी प्रड़क्त परचेज करो उस company का authorized distributor से परचेज करो आप उन्हें पूछो कि क्या आप इस इस invoice में भी बहुत कुछ mention होना चाहिए जैसा कि जो भी seller से आप जो भी supply से आप माल ले रहे हो उसका पुरा नाम एड्रेस साथ ही उनका contact detail और GST नमबर यह mention होना चाहिए उस बिल में उसके बाद आपका जो आप जो भी आपका farm का नाम है जिस भी नाम से आपका seller account है Amazon Flipkart पर अब देखिए आपके form का नाम और seller name में अलग हो सकता है तो उसमें कोई problem नहीं है आपका जो GST नम जिस नम से अपने लिया है क्योंकि बहुत को क्या होते हैं कि GST जो नेम है GST पर वह अलग होता है और seller account पर नेम अलग होता है तो उससे problem नहीं है आपको GST में जो नाम है जिस भी नाम से आपका form है उस नेम पर आपको यहां पर सो कराना है साथी आपका जो GST नमबर है वह भी सो होना चाहिए आपका state सो होना चाहिए आपका contact नमबर यह सब कुछ इस विल में सो होना चाहिए और इस विल से फिर आपको आपको apply कर रहा है जिस भी ब्रैंड को आप सेल करना चाहते हैं तो फ्रेंट इस वीडियो को मैंने दो पार्ट में डिवाइड किया आज फर्स्ट पार्ट ने आपने देगा कि ब्रैंड और ट्राइशन लेटर क्या होता है सेकेंड पार्ट कल ही अप्लोड हो जाएगा जिसमें मैं फ्लिप कार्ट पे आपको ब् कि कौन कैसे यसे अप्लाइ करना है साथी उसी वीडियो का अपने अगर देख रहे हो तो उसी वीडियो का लिंक भी मैंने डिस्टूसर में डाल दिया है आप लिंक के फूर्बी जाके देख सकते हो कि फ्लिप कार्ट पे हम ब्रैंड अप्रूबल कैसे लेंगे किसी भी करें साथ इस वीडियो से आपका कोई कोई से लेटर से कुछ पॉइंट अगर मैंने छोड़ दिया और आपको को साथी मैं इंस्टाग्राम पर भी एक्टिव हो आप वहां पर जाके फॉलो करके डिम कर सकते हैं वहां भी मैं आपको रिप्लाइज जरूर दूँगा वीडि कर दिया घूरर से कुछ धिया जरूर से खिरहीं दूएंट रगा वहां आपको कि बivo élections इस वीडियो से आपको बढ़ हो आपको को मैं जर शोड़ हो आपको शोड़ मैं आपको को दोड़ कै senhorasdحुशनिका एको मैं वहां ची जरूरों